Hello students, welcome to the selection campus. Today's editorial is all about Malaysian politics. आपको पता होना चाहिए अभी मलेशिया में नए पीएम चुनकर आए हैं अनवर इब्राहिम। ये क्वेश्चन भी आ सकता है न्यू पीएम कौन बने हैं, अनवर इब्राहिम। इन्हीं की पॉलिटिक्स के ऊपर है। तो हमारा मेन मुद्दा यही रहता है कैसे अपनी रीडिंग स्किल इंप्रूव करें और कैसे अपने एंटोनिम सिनोनिम के लिए नए नए वर्ड सीखें ताकि हमारा कोई भी पेपर क्लियर हो सके। ठीक है बच्चों, तो डेली हम न्यूज़पेपर का सेकेंड editorial रीड करवाते हैं। दस एक बजे तक वीडियो अपलोड हो जाती है लगभग। ठीक है, आप जुड़ सकते हैं हमारे चैनल के साथ। नए हैं चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि आपको नोटिफिकेशन आ सके, और हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको पता लग जाए वीडियो कब डली होगी। वहाँ भी हम लिंक डाल देते हैं जैसे ही अपलोड होती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है the selection campus. App भी डाउनलोड कर सकते हैं, इंग्लिश का वीडियो कोर्स अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो बुक भी ले सकते हैं। इसका रिव्यू बुक का सारा PLAYLIST में है, ऐप कैसे यूज़ करनी है भी PLAYLIST में है, और लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐप का वीडियो कोर्स के लिए। और ये सारा वीडियो कोर्स हमने अपनी बुक में ही प्रोवाइड करवा दिया है। सारा वीडियो जो जो वीडियो में वही इस बुक में है। ठीक है बच्चों, चलिए बुक मंगवा सकते हैं आप अपने एड्रेस पे। जो भी कॉल करना है नीचे नंबर दिए हुए हैं। A new era डिस्क्रिप्शन में, a new era on Anwar Ibrahim. A new era का मतलब नया युग। ठीक है बच्चों, ऑन अनवर इब्राहिम, इसके ऊपर एडिटोरियल है कैसे ये पीएम बने, कौन थे ये पहले। Anwar Ibrahim will have to deliver on his progressive agenda for Malaysia. कह रहे हैं अनवर इब्राहिम को क्या करना होगा, will have to लगा के क्या कह रहे हैं, क्या करना होगा, डिलीवर करना होगा अपना progressive agenda for Malaysia. Progressive agenda का मतलब है आपको पुरानी सोच छोड़ के आगे लेकर जाना होगा मलेशिया को। कंजर्वेटिज्म से काम नहीं चलेगा। कंजर्वेटिज्म वही रिलीजियस चीज़ें नहीं लेनी, क्योंकि ये मुस्लिम कंट्री है ना, तो प्रोग्रेसिव वे में काम करना है। ये नहीं आप वहाँ पे थियोक्रेसी ले आओ, रिलीजन लोग ज़्यादा राज कर रहे हैं। Once a rising star within the ruling United Malaysia National Organisation UMNO. कह रहे हैं पहले एक राइजिंग स्टार, नया नया सितारा थे ये, ये जो रूलिंग मतलब ये जो यूएमएनओ जो रूल कर रही है, ये पार्टी तो अब हार गई है बेशक से, ठीक है, इनके अंदर रूल कर रही थी जो पहले पीएम थे, इसके पहले ये थे यूएमएनओ के, अब ये हार गए, अब ये बन गए नए। ठीक है, इनके अंदर थे ये राइजिंग स्टार थे, अच्छी खासी इनकी पहुंच थी उसमें। And then a rebel reformer thrown into prison by his former boss. फिर ये एक रेबल बन गए, एक वो मतलब रेबल कौन होता है जो मतलब क्रांतिकारी टाइप रिफॉर्म लाना चाहते थे अपनी पार्टी में, तो इनको जेल में डाल दिया गया इनके बॉस ने, क्योंकि उसमें तो ये बॉस नहीं थे ना, बस एक पार्टी का पार्ट थे। ठीक है, the story of Anwar Ibrahim is that of power, revolt, incarceration and comeback. जो इनकी कहानी है ना, ये क्या है, किसके बारे में है, डेट ऑफ का मतलब स्टोरी ऑफ पावर की, पावर हासिल करना, रिवोल्ट, रेवोल्यूशन लाना, बदला लेना, इनकारसरेशन का मतलब रेवोल्यूशन हो गया ना, रिवोल्ट, ठीक है, इनकारसरेशन का मतलब जेल में डाल दिया गया इनको, ठीक है, इम्प्रिजनमेंट कहते हैं, और फिर वापस आना, ये इनकी कहानी है।
In the ups and downs of his long career, Mr. Anwar never gave up on his political activism of faith in his movement reformacy, which has finally taken him into the office that evaded him for over two decades. कह रहे हैं जो मिस्टर अनवर है इन्होंने कभी गिव अप नहीं करा। किसके लिए गिव अप नहीं किया? ऑन लगा के क्या कह रहे हैं, अपने पॉलिटिकल एक्टिव रहे, फेथ नहीं छोड़ा इन्होंने, अपने मूवमेंट पे भरोसा रखा, रिफॉर्म क्या कहते हैं, रिफॉर्म भी मतलब लाते रहे, ये, ये इनका भरोसा था, फेथ रखा इन्होंने, ठीक है। Which has finally, इससे क्या हुआ, इनको वापस ऑफिस में आ गए हैं ये, जिस ऑफिस ने इनको दूर रखा है, अवॉइड, इवेडेड का मतलब अवॉइड करना, किसको दूर रखा, ओवर टू डेकेड, बीस सालों से दूर थे, तो इनका ये जो कंटिन्यूस फेथ था, अपना पॉलिटिकली एक्टिव थे, इसने इनको वापस पीएम बना दिया। In the last week election, ये जो लास्ट वीक में इलेक्शन हुए, his coalition Pakatan Harapan PH alliance of hope, ठीक है, इनका कोएलिशन पार्टनर होगा ये, emerge as the largest bloc in parliament following which, ठीक है, तो लार्जेस्ट ब्लॉक बनकर आया है, इनका कोएलिशन है जो भी है, ठीक है, एक लार्जेस्ट मतलब एनडीए, जैसे बीजेपी मिला के कई दल मिल के एनडीए बन जाता है, तो ये पीएच नाम का ये जो भी है इनका coalition emerge as the largest bloc in parliament following which Malaysian king appointed in the, ये नाम है बस पार्टी का और कुछ नहीं है। सेवेंटी फाइव, तो क्या कह रहे हैं ये, इसके बाद क्या हुआ, मलेशिया के किंग ने इनको अपॉइंट कर दिया एक पिचहत्तर साल के ओल्ड लीडर को एज द पीएम, क्योंकि इनकी पार्टी जीत गई, मतलब सिंपल सी बात है, पिचहत्तर साल के हैं ये। In the nineties Mister Anwar then the deputy prime minister was seen as the obvious successor of the all powerful prime minister Mahathir Mohamad, ठीक है, तो कह रहे हैं उन्नीस सौ नब्बे की अगर हम बात करें पुराने टाइम की, तो ये तब वह डिप्टी पीएम थे और देखे जाते थे ये पक्का सक्सेसर बनेंगे किसके, जो उस टाइम के सबसे पावरफुल प्राइम मिनिस्टर थे महाथिर मोहम्मद के, इनके ये जो सक्सेसर है यही बनेंगे। पर their differences and his calls for reform within the UMNO and the government led to his downfall. क्या हुआ फिर इससे, इनके जो मतभेद थे, ठीक है, और रिफॉर्म बार बार ये रिफॉर्म चाहते थे अपनी इस यूएमएनओ कोएलिशन के अंदर, तो इससे गवर्नमेंट क्या होगी, गिर गई। He was jailed over sodomy charges, इनको जेल भी डाला गया सोडोमी चार्जेस। सोडोमी एक सेक्स से रिलेटेड कोई बात है कि गलत तरीके से कोई सेक्स वगैरह करना, तो इससे रिलेटेड इन पे चार्जेस लगे थे, विच ही डिनाई, तो इन्होंने क्या कर दिया, डिनाई कर दिया। टू जेल टर्म्स लेटर, दो जेल की मतलब कार, काट ली इन्होंने। Mister Anwar in two thousand eighteen joined hands with doctor, वो फिर ये वही आगे पीएम जो ऑल पावरफुल अभी आए थे ना, वही है, तो इनके साथ फिर से हाथ मिला लिया। And manage to oust from power the UMNO. एक सेकंड कहाँ गया, एक सेकंड, यहाँ थे हम। 2018 में इन्होंने फिर से हाथ मिला लिया अपने उसी वो जो बॉस कहते हो इनको कह दो या जो ऑल स्ट्रॉन्ग पावरफुल थे जब ये डिप्टी पीएम थे उस टाइम, और इन्होंने क्या कहते इनसे हाथ मिलाया और manage to oust from power the UMNO which was grappling with corruption scandals. Manage to oust from, इससे अच्छे से पढ़ना, ओस्ट का मतलब क्या होता है, अपनी पोजीशन या जॉब से निकाल देना, हटा देना, पर इन्होंने मैनेज किया, वहाँ से निकले नहीं, इस पावर से ये यूएमएनओ बच गई, पावर नहीं गई, क्योंकि ये ग्रैपल कर रही थी, झेल रही थी। ग्रैपल का मतलब deal with corruption scandal, corruption के स्कैंडल चल रहे थे, फिर, फिर भी इन्होंने मैनेज किया to oust from power, manage किया ओस्ट फ्रॉम पावर मतलब ये निकाले नहीं गए, इन्होंने मैनेज कर लिया। फिर ये क्या कर लें, पावर नहीं गई तो फिर ये महाथिर जो थे इनके पीएम बन गए। ये gave mister Anwar a pardon, pardon मतलब अनवर को माफ़ तो कर दिया, बट रिफ्यूज टू, क्योंकि पार्टी को जिता दिया ना इन्होंने, ओस्ट फ्रॉम पावर से बचा लिया, मैनेज किया, पर शेयर पावर, पावर शेयर नहीं की। इस चीज़ ने क्या करा, कंट्री को, देश को एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी में धकेल दिया। भाई तेरे को उसने जिताया और तूने उसी को पावर शेयर नहीं करी। But this time mister Anwar is free of legal hurdle. अब इस टाइम अनवर जो है कोई इन पे लीगल हर्डल्स नहीं है, रुकावटें नहीं है, ऑब्स्टेकल्स नहीं है। Does not face any immediate challenge to his claim to power. और ये कोई इमीडिएट चैलेंज इनके सामने नहीं है, ये पावर क्लेम कर सकते हैं, पीएम बन जाएंगे। अब नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, the election results however also showed Malaysian polarising polity. कह रहे हैं जो इलेक्शन के रिजल्ट है ना, हालांकि क्या शो कर रहे हैं, मलेशिया की पोलराइजिंग पॉलिटी, ये जो पॉलिटी है पोलराइजिंग है, बटी हुई है, कोई भी एक आदमी पूरे बहुमत के साथ नहीं आया, सारी पार्टियां मिलजुल के ही राज करेंगी अब, ठीक है। अभी आपको बताया जाएगा किस पार्टी को कितने सीट मिली इस हिसाब से, तो इससे पता लगता है पोलराइजिंग पॉलिटी है, लोगों की एक मत नहीं है, आइडियोलॉजी सबकी अलग अलग है। This is the first time Malaysian voted in a hung parliament. पहली बार हुआ है मलेशियन ने वोट कैसे किया, एक हंग पार्लियामेंट में वोट किया। हंग पार्लियामेंट का मतलब सिंपल है, कोई भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है। Mister Anwar bloc, mister Anwar bloc जो ये अनवर जी का ब्लॉक है, जो ये बन गए हैं पीएच, अभी बात हुई थी सबसे ऊपर, ठीक है, इन्होंने जीती है। Which promised corruption free governance, इन्होंने प्रॉमिस किया हम करप्शन फ्री गवर्नेंस देंगे, प्रोटेक्शन करेंगे माइनॉरिटी के राइट्स का, जो वहाँ पे माइनॉरिटी हो सकती है किसी और धर्म की, उनके राइट्स को हम प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। ये रहा, इन्होंने क्या कहते हैं, ठीक है, ये जो इन अनवर का ब्लॉक है, इन्होंने बयासी सीट जीती है, कितने में से, 222 मेंबर असेंबली में से, ठीक है, बयासी इन्होंने जीत ली। चलिए, former PM Muhyiddin Yassin Perikatan Nasional PN got 73 seats, इनको 73 मिली है।
बिगड़ा हुआ है। ले करी।
While Prime Minister Ismail Sabri Yaakob Barisan Nasional BN, और जबकि प्राइम मिनिस्टर जो इस वक्त हैं, जो अब हट गए हैं, इनको कितनी मिली? बी एन नाम से जो इनकी पार्टी है, डोमिनेटेड बाय यूएमएनओ, मतलब जो यूएमएनओ से रखते हैं ये संबंध, ठीक है। Was defeated with its 30 seats, 30 seat से हार गए हैं, मतलब सिंपल कह रहे हैं। While the result clearly underscore growing resentment towards UMNO, result साफ साफ दिखाते हैं, क्या इशारा करते हैं, अंडरस्कोर का मतलब एम्फेसाइज करते हैं, रिसेंटमेंट का मतलब बिटरनेस, कड़वाहट है यूएमएनओ की तरफ लोगों की। इट ऑल्सो शोड, इसके अलावा क्या दिखाते हैं, rise of Malaysian Islamic Party PAS, which is a part of Pakatan coalition. ये कौन है परकितन? जब ये एक ये फॉर्मर पीएम नहीं था, इसी का नाम था ना परकितन। ये देखो 73 सीट मिली थी, सो इसके साथ भी गठबंधन बनाना ही पड़ेगा, पार्टी चलानी है तो। तो इसका राइज हो गया क्योंकि ये पीएस पार्ट है परकितन कोलिशन का, म-, मलेशिया की इस्लामिक पार्टी है, ये अपने धर्म से रिलेटेड बातें करेंगे फिर। अब the PS which won 49 seats on its own, तो ये जो धर्म से रिलेटेड पार्टी है पीएस, मलेशियन इस्लामिक पार्टी, इसने 49 सीट जीती है अपने आप में। Wants a theocratic Islamic rule in Malaysia. Theocratic मतलब थियो मतलब धर्म से रिलेटेड, ठीक है, थियो का मतलब रिलीजन होता है, क्रेटिक मतलब ऐसे लोगों का राज जिसमें धार्मिक लोग हो, रिलीजियस लोग हो। तो ये इस्लामिक रूल चाहते हैं मलेशिया में, religious interpretation of the constitution. तो ये क्या चाहते हैं, एक इस्लामिक रूल आ जाए और एक रिलीजियस इंटरप्रिटेशन चाहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन में धार्मिक रिलेटेड इंटरप्रिटेशन मतलब चेंजेस करना जो भी कि धर्म से रिलेटेड बातें हों सारी। Perhaps the biggest challenge Mister Anwar faces is the growing polarization of Malaysian society. शायद जो बिगेस्ट चैलेंज अनवर फेस कर रहे हैं वो क्या है, क्या फेस करेंगे, ग्रोइंग, बढ़ती हुई पोलराइजेशन मलेशियन से। पोलराइजेशन का मतलब लोगों के विचार जो बटे हुए हैं। As an opposition leader he campaign for equality, minority rights and question corruption and cronyism. जब ये अपोजिशन लीडर थे उन्होंने कैंपेन किस चीज़ के लिए किया था जिसे देख के लोगों ने वोट किया, इक्वालिटी के लिए, माइनॉरिटी जो छोटे जो र-, धर्म है मतलब जिनका ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है माइनॉरिटी, उनके राइट्स के लिए, और क्वेश्चन किया था करप्शन के और क्रोनिज्म। क्रोनिज्म क्या होता है? क्रोनिज्म जैसे नेपोटिज्म होता है ना, भाई बंधुओं को डाल देना अपनी किसी जॉब में या किसी पार्टी में, रिलेटिव्स को। क्रोनिज्म होता है बस अपने दोस्तों को फेवर करना और कुछ नहीं है क्रोनिज्म। क्रोनी का मतलब ही फ्रेंड होता है। Now as PM he has to translate them into action, और अब वो एज ए पीएम उनको ये सारी बातें जो इनके लिए कैंपेन किया था इनको एक एक्शन में लाना होगा। And he has to do so when his government would be dependent on coalition partner for minority in parliament. कह रहे हैं और ही हैज़ टू do, और उन्हें ये क्या कब करना पड़ रहा है, जब उनकी गवर्नमेंट वुड बी डिपेंडेंट, किस पे डिपेंडेंट है, कोलिशन पार्टनर पे, फॉर मेजोरिटी इन पार्लियामेंट, क्योंकि गठबंधन से बनी है ना पार्लियामेंट में, अब उनको कोलिशन पार्टनर की जरूरत है मेजोरिटी हासिल करने के लिए। And at a time when Islamist forces that and at a time when Islamist forces that challenge his progressive agenda are on the rise.
और उस टाइम पे जब इस्लामिक फोर्सेस हैं जो, जो क्या कर रही हैं, चैलेंज करेंगी, क्या चैलेंज करेंगी, इनका जो प्रोग्रेसिव एजेंडा है वो राइज पे है। कौन है राइज पे? आर इस्लामिक फोर्सेस के लिए आया, ये सारा रिलेटिव प्रोनाउन का आगे है, ठीक है। तो कह रहे हैं जो कोalition पार्टनर्स हैं इनके में, ये तो कह रहे हैं डिपेंड है इस पे, और कह रहे हैं एट ए टाइम, और उस टाइम पे जब इस्लामिक फोर्सेस राइज पे हैं जो चैलेंज करेगी इनका प्रोग्रेसिव एजेंडा। प्रोग्रेसिव एजेंडा का मतलब देश को आगे ले जाना बिना धर्म, धर्म के, प्रोग्रेसिव की तरफ, ये नहीं रेट्रोस्पेक्टिव, ये नहीं कोई पीछे की बातें करना, कोई कंजर्वेटिविज्म फैलाना। तो ये एक टॉल आस्क इंडीड, टॉल आस्क का मतलब एक ऐसी बात है जो पूरा होना बड़ा मुश्किल है, टॉल आस्क इंडीड दरअसल। तो ये था बच्चों आज का टोल, ठीक है। तबीयत थोड़ी ख़राब थी इसलिए आवाज़ थोड़ी ऐसी हो रही है, ठीक है बच्चों। जो बच्चे क्या कहते हैं इस बुक को लेना चाहते हैं वो जाके क्या कर सकते हैं, व्यू देख सकते हैं, रिव्यू दे सकते हैं। और मैं तो कहूँगा पहले आपको वीडियो कोर्स देखना चाहिए फिर बुक पढ़नी चाहिए। वीडियो कोर्स के लिए आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, मैं कंप्लीट इंग्लिश का कोर्स है, PLAYLIST में जाके डेमो ले सकते हैं, ठीक है। जो भी टॉपिक्स आपको चाहिए थोड़े थोड़े हमने डाल रखे हैं PLAYLIST में। Thank you.